हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल अब पढ़ेगा इंडिया में। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे, जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल पे देख रखा है, Eduteria एक Current affairs की बुक आई है रिसेंटली मार्केट में, जिसमें कि 1 जनवरी 2023 से लेकर 7 फरवरी 2024 तक अपडेटेड बुक है और यह वार्षिकी 2024 के नाम से करंट अफेयर की बुक जो है वो मार्केट में पब्लिश हुई है। उसी के बुक से हम लोग fatafat 100.com में जो hundred M C Q, hundred one liner के फॉर्म में जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स दिए गए हैं उसी को आज हम लोग एक एक करके देखेंगे। आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ और मैं आप बता दूं आप लोगों को, अब पढ़ेगा इंडिया टीम के द्वारा 70 BPSC test series Atal series 1.0 लेकर आया गया है, जिसमें कि कुल 15 सेट होंगे। इसका प्राइस जो है वो फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ है, लेकिन अभी आपको ऑफर प्राइस नाइन्टी नाइन रुपीज़ में दिया जा रहा है। अगर इसका और भी डिटेल्स अगर आप लोगों को कुछ चाहिए तो आप दिए गए number eight double zero six four double seven four double three या फिर seven double zero four four seven two nine zero four पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। जो यह fatafat 100.com है उसमें सबसे पहले राष्ट्रीय तथ्यों को संग्रहित किया गया है। पहला कह रहा है कि सियाचिन ग्लेशियर पर एक ऑपरेशनल पोस्ट पर तैनात होने वाली पहली महिला चिकित्सा अधिकारी कौन बनी है? तो उनका नाम है कैप्टन फातिमा बसीम। सियाचिन में तैनात होने वाली भारतीय सेना की पहली महिला चिकित्सा अधिकारी कौन बनी है? तो उनका नाम है कैप्टन गीतिका कौल। देखिए ये दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। एक ऑपरेशनल पोस्ट पर तैनात होने वाली पहले महिला चिकित्सा अधिकारी पूछेगा तब आपका आंसर होगा कैप्टन फातिमा बसीम, और सिर्फ और सिर्फ पूछेगा कि सियाचिन में तैनात होने वाले भारतीय सेना की पहली महिला चिकित्सा अधिकारी कौन बनी है, तो वो होगा कैप्टन गीतिका कौल। फिर है श्री नीतीश कुमार ने बिहार में अब तक कुल कितनी बार मुख्यमंत्री पद की शपथ ली है? तो इस बार उन्होंने कुल नौवीं बार मुख्यमंत्री पद की शपथ ली है। पचहत्तरवां गणतंत्रता दिवस समारोह 2024 के मुख्य अतिथि कौन थे? तो फ्रांस के राष्ट्रपति थे। उनका नाम क्या है? उनका नाम है इमानुएल मैक्रॉन। आगे है कि गणतंत्र दिवस 2024 का थीम क्या था? तो गणतंत्र दिवस 2024 का थीम था विकसित भारत और भारत लोकतंत्र की मातृका। उनचासवें भारत रत्न 2024 के लिए बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री श्री कर्पूरी ठाकुर को चुना गया है। वह कुल कितने बार बिहार के मुख्यमंत्री बने थे? तो वो दो बार बिहार के मुख्यमंत्री बने थे कर्पूरी ठाकुर, जिनको कि भारत सरकार के द्वारा भारत रत्न 2024 देने की घोषणा की गई है। प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना की घोषणा कब की गई? तो प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना की घोषणा 22 जनवरी 2024 को किया गया है, जिसमें कि 1 करोड़ घरों में सोलर पैनल लगाने का लक्ष्य जो है वो निर्धारित किया गया है। आगे कह रहा है कि प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना के तहत कितने घरों में सोलर पैनल लगाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है? तो टोटल 1 करोड़ घरों में सोलर पैनल लगाने का लक्ष्य जो है वो निर्धारित किया गया है।
पूर्वी भारत की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस कहां से कहां तक चलाई गई है? यहां आपसे पूछ रहा पूर्वी भारत की, तो पूर्वी भारत की जो पहली वंदे भारत एक्सप्रेस है वो हावड़ा से न्यू जलपाईगुड़ी के बीच चलाई गई है। किस राज्य ने भारत की पहली ऐप आधारित 100% इलेक्ट्रिक और विकेंद्रीकृत बाइक टैक्सी सेवा वायु लॉन्च किया है? तो किस राज्य ने किया है? यह असम राज्य के द्वारा लॉन्च किया गया है। किस शहर में भारत की पहली healthy hygienic food street Parasadam का उद्घाटन किया गया है? तो यह किया गया है किस शहर में? उज्जैन, मध्य प्रदेश में किया गया है। महाराष्ट्र पुलिस की पहला, पहली महिला पुलिस महानिदेशक यानी डीजीपी किसे नियुक्त किया गया है? तो उनका नाम है रश्मि शुक्ला। उत्तर प्रदेश का पहला फ्लोटिंग एसी रेस्टोरेंट का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो उत्तर प्रदेश का पहला फ्लोटिंग एसी रेस्टोरेंट का उद्घाटन जो है वो प्रयागराज में किया गया है। पीएम विश्वकर्मा योजना को लागू करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन बना है? तो पीएम विश्वकर्मा योजना को लागू करने वाला पहला जो केंद्र शासित प्रदेश है वो बना है जम्मू कश्मीर। फिर है कौन सी कंपनी जो पीएलआई, पीएलआई योजना यानी प्रोडक्शन लिंक्ड इनिशिएटिव योजना के लिए पात्र होने वाली पहली भारतीय ई स्कूटर कंपनी बन गई है? तो वो कौन सी कंपनी बनी है जो पीएलआई योजना के लिए पात्र हुई है? तो उस कंपनी का नाम है ओला इलेक्ट्रिक। पश्चिम बंगाल सरकार ने बांग्लार माटी बांग्लार जल को राज्य गीत घोषित किया है। यह गीत किसके द्वारा लिखा गया था? तो यह गीत जो है वो रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखा गया था। कौन सी कंपनी हजीरा गुजरात में भारत की पहली कार्बन फाइबर सुविधा स्थापित करेगी? तो यह कंपनी कौन सी है? Reliance industry limited. Bharat का पहला high speed fast railway trial track जो है वो कहाँ बनाया जा रहा है? तो यह बनाया जा रहा है डिडवाना, राजस्थान में। सिंधी जंगलों के संग्रह हाथू पकिजई के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 प्राप्त करने वाले पहले दृष्टिबाधित लेखक कौन बन गए हैं? तो उनका नाम है विनोद आसुदानी। आगे है एनसीआरबी यानी कि नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो की एक रिपोर्ट के अनुसार सबसे सुरक्षित शहर कौन है? तो एनसीआरबी की रिपोर्ट के अनुसार सबसे सुरक्षित शहर जो है वो है कोलकाता। एक वर्ष 2023 में 100 मिलियन यात्रियों को ले जाने वाली पहली भारतीय एयरलाइन कंपनी कौन बन गई है? तो वो बन गई है इंडिगो। आगे है कि भारत के पहले पूर्ण स्टैक कृत्रिम बुद्धिमत्ता समाधान और प्रथम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूनिकॉर्न का नाम क्या है? तो उसका नाम रखा गया है कृत्रिम एआई। पीएम गतिशक्ति मास्टर प्लान के तहत महाराष्ट्र का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क जो है वो कहाँ विकसित किया जा रहा है? तो पीएम गतिशक्ति मास्टर प्लान के तहत महाराष्ट्र का पहला जो मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क है वो वर्धा नागपुर में विकसित किया जा रहा है।
आगे है सोशल स्टॉक एक्सचेंज पर सूचीबद्ध होने वाली पहली इकाई कौन सी है? तो वो है S G B S Unnati foundation. भारतीय वानिकी अनुसंधान और शिक्षा परिषद की पहली महिला महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो यह नियुक्त किया गया है कंचन देवी को। फिर है कि हाल ही में फास्टर 2.0 पोर्टल लॉन्च किया गया है, यह किसकी पहल है? तो फास्टर 2.0 पोर्टल जो है वो भारत के सर्वोच्च न्यायालय की एक पहल है। समलैंगिक विवाह को औपचारिक रूप से मान्यता देने और पंजीकृत करने वाला पहला दक्षिण एशियाई देश कौन बन गया है? तो वो बन गया है नेपाल। किस राज्य में 108 स्थानों पर एक साथ सबसे अधिक 4000 लोगों के द्वारा सूर्य नमस्कार करने का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया है? तो 108 स्थानों पर एक साथ सबसे अधिक 4000 लोगों के द्वारा सूर्य नमस्कार कहाँ किया गया है? गुजरात में किया गया है। आगे है कि टाटा समूह ने भारत की पहली प्राइवेट हेलीकॉप्टर असेंबली लाइन स्थापित करने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो वो एक फ्रांस की कंपनी है जिसका नाम है एयरबस, उसके साथ समझौता किया है। भारतीय सेना की पहली महिला सूबेदार कौन बनी है? तो उनका नाम है प्रीति रजक। भारत का पहला ग्राफीन इनोवेशन सेंटर किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो भारत का पहला ग्राफीन इनोवेशन सेंटर जो है वो कहाँ स्थापित किया जाएगा? केरल में स्थापित किया जाएगा। सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष जो है वो किसे नियुक्त किया गया है? तो सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष बनाए गए हैं अरविंद पनगड़िया को। भारत की पहली सौर ऊर्जा से चलने वाली नाव का संचालन जो है वो किस नदी में किया जाएगा? तो भारत की पहली सौर ऊर्जा से चलने वाली नाव का संचालन जो है वो सरयू नदी में किया जाएगा। भारत जोड़ो न्याय यात्रा की शुरुआत भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस राज्य से किया है? तो भारत जोड़ो न्याय यात्रा की शुरुआत जो है वो थौबल जिला मणिपुर से किया गया है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा। भारत के सबसे लंबे समुद्री पुल का नाम क्या रखा गया है? तो भारत के सबसे लंबे समुद्री पुल का नाम रखा गया है अटल सेतु। किस संस्थान ने अपने ओपीडी ब्लॉक में भारत का पहला स्मार्ट लैब शुरू किया है? तो ओपीडी ब्लॉक में भारत का पहला स्मार्ट लैब शुरू किसने किया है? एम्स नई दिल्ली ने। किस कंपनी ने राम मंदिर का निर्माण किया है? तो एलएनटी के द्वारा यानी लार्सन एंड टर्बो कंपनी के द्वारा राम मंदिर का निर्माण किया गया है। अयोध्या हवाई अड्डे का नाम क्या रख दिया गया है? तो अयोध्या हवाई अड्डे का नया नाम है महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। किस राज्य ने भारत का पहला पनडुब्बी पर्यटन शुरू करने की घोषणा की है? तो यह किया है गुजरात राज्य ने द्वारिका में। भारत ने किस वर्ष तक कुष्ठ रोग को मुक्त करने का लक्ष्य रखा है? तो भारत जो है वो 2027 तक कुष्ठ रोग को मुक्त करने का लक्ष्य रखा है। किस संस्थान के शोधकर्ताओं ने दुर्लभ धातु टैंटलम का खोज सतलुज नदी में किया है? तो यह आईआईटी रोपड़ के शोधकर्ताओं के द्वारा किया गया है। आईआईटी रोपड़ एक्चुअली पंजाब में स्थित है। हमारा संविधान हमारा सम्मान अभियान का उद्घाटन 24 जनवरी 2024 को किसने किया? तो यह भारत के उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ के द्वारा किया गया है। भगवान राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा समारोह का आयोजन कब किया गया? तो राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा समारोह का आयोजन किया गया था 22 जनवरी 2024 को।
आगे है कि अयोध्या धाम जंक्शन रेलवे स्टेशन का पुनर्विकास जो है वो किस कंपनी के द्वारा किया जा रहा है? तो रिट्स लिमिटेड के द्वारा किया जा रहा है। हरियाणा सरकार ने किस शहर में साइंस सिटी विकसित करने की घोषणा की है? तो हरियाणा सरकार जो है वो फरीदाबाद में साइंस सिटी विकसित करेगा। किस संस्थान ने भारत का पहला दूरसंचार उत्कृष्टता केंद्र बनाने की घोषणा की है? तो आईआईटी रुड़की के द्वारा भारत का पहला दूरसंचार उत्कृष्टता केंद्र बनाने की घोषणा जो है वो किया गया है। ऑस्ट्रेलिया के किस यूनिवर्सिटी ने गुजरात भारत में अंतर्राष्ट्रीय शाखा परिसर स्थापित करने वाली पहली विदेशी यूनिवर्सिटी बन गई है? तो उसका नाम है डिकिन यूनिवर्सिटी। बिहार के बाद जातिगत जनगणना शुरू करने वाला भारत का दूसरा राज्य कौन बनेगा? तो वो बनेगा आंध्र प्रदेश। फिर है कि किस भाषा को भारत ने नौवीं शास्त्रीय भाषा के रूप में शामिल करेगा? तो फारसी भाषा को भारत जो है वो नौवीं शास्त्रीय भाषा के रूप में शामिल करेगा। फिर है कि किस राज्य सरकार ने my school my pride programme launch किया है? तो my school my pride programme जो है वो हिमाचल प्रदेश की सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। अब कुछ अंतर्राष्ट्रीय तथ्य दिए गए हैं। हाल ही में बांग्लादेश की राजधानी ढाका में पहली मेट्रो रेल का उद्घाटन किया गया। इसे किस देश की वित्तीय सहायता से बनाया जा रहा है? तो इसे जापान की वित्तीय सहायता से बनाया गया है। फिर आगे किस देश ने ग्रीन फ्यूल्स ऑयल्स इंडिया पहल की घोषणा की है? तो यह किस देश ने किया है? डेनमार्क ने किया है। फिर है डिजिटल सेंगेन वीजा जारी करने वाला पहला यूरोपीय देश कौन बन गया है? तो यह बन गया है फ्रांस। आगे है कि यूरोपीय निवेश बैंक की पहली महिला अध्यक्ष जो है वो किसे नियुक्त किया गया है? तो यूरोपीय निवेश बैंक की पहली महिला अध्यक्ष जो है वो नादिया कैलिब्नो को नियुक्त किया गया है। पाकिस्तान में आम चुनाव लड़ने वाली पहली हिंदू महिला कौन बनेंगी? तो उनका नाम है डॉक्टर सवीरा प्रकाश। संयुक्त राष्ट्र ने 2024 को किस वर्ष के रूप में मनाने की घोषणा किया है? तो संयुक्त राष्ट्र जो है वो 2024 को कामलीड्स का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में मनाने की घोषणा किया है। फिर है कि किस देश ने बच्चों के लिए दुनिया का पहला मलेरिया टीका कार्यक्रम शुरू किया है? तो यह कैमरून जो देश है वो बच्चों के लिए दुनिया का पहला मलेरिया टीका कार्यक्रम जो है वो शुरू किया है। हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ ने अफ्रीका महादेश के किस देश को मलेरिया मुक्त घोषित कर दिया है? तो केप वर्दे को मलेरिया मुक्त जो है वो घोषित किया गया है। भारत ने लिथियम की खोज और खनन के लिए किस देश के साथ समझौता किया है? तो भारत जो है वो अर्जेंटीना के साथ समझौता किया है। आगे है कि आईआईटी मद्रास का कैंपस किस पड़ोसी देश में शुरुआत किया जाएगा? तो आईआईटी मद्रास का कैंपस जो है वो श्रीलंका में शुरू किया जाएगा। विश्व का पहला wireless transparent OLED smart TV किस कंपनी ने पेश किया है? तो यह जो है वो एलजी कंपनी के द्वारा पेश किया गया है। फिर है कि किस देश ने हिम तेंदुआ को राष्ट्रीय प्रतीक घोषित किया है? तो किर्गिस्तान जो है वो हिम तेंदुआ को राष्ट्रीय प्रतीक बनाया है। टाइम मैगजीन ने किसे सीईओ ऑफ द ईयर चुना है? तो सैम ऑल्टमैन को टाइम मैगजीन के द्वारा सीईओ ऑफ द ईयर जो है वो चुना गया है।
फिर है कि किस देश में मृत्युदंड देने के लिए पहली बार नाइट्रोजन गैस का इस्तेमाल किया गया है? तो मृत्युदंड देने के लिए पहली बार नाइट्रोजन गैस का इस्तेमाल जो है वो कहाँ किया गया है? अमेरिका में किया गया है। ऑस्ट्रेलिया के किस शहर में विश्व का सबसे ऊंचा राम मंदिर बनाने की घोषणा किया गया है? तो यह जो है वो ऑस्ट्रेलिया के पर्थ शहर में विश्व का सबसे ऊंचा राम मंदिर बनाने की घोषणा जो है वो की गई है। आगे कुछ क्वेश्चन विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी से दिया गया है। कह रहा है चंद्रमा पर उतरने के लिए अपना पहला वाणिज्यिक मिशन पेरेग्रीन मिशन वन किस देश ने लॉन्च किया है? तो यह जो है वो अमेरिका ने लॉन्च किया है। फिर है कि किस अंतरिक्ष कंपनी ने डायरेक्ट टू सेल क्षमताओं वाला पहला स्टार लिंक उपग्रह लॉन्च किया है? तो यह किया है स्पेसएक्स ने। अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन पर पहली बार किस जानवर के भ्रूण को सफलतापूर्वक विकसित किया गया है? तो यह विकसित चूहा के भ्रूण को पहली बार सफलतापूर्वक जो है वो विकसित किया गया है। इसरो भारतीय अंतरिक्ष स्टेशन का पहला मॉड्यूल कब लॉन्च करेगा? तो इसरो जो है वो 2028 में लॉन्च करेगा। उत्तर प्रदेश सरकार ने किस शहर को भारत का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिटी बनाने की घोषणा किया है? तो यह किया है लखनऊ को। किस संस्थान ने भारत का पहला बोन मैरो ट्रांसप्लांट सफलतापूर्वक आयोजित किया है? तो यह किस संस्थान ने किया है? यह दिल्ली छावनी का जो आर्मी हॉस्पिटल है उसके द्वारा किया गया है। फिर है कि किस कंपनी ने भारत की पहली सोडियम आयन बैटरी तकनीक का अनावरण किया है? तो यह किस कंपनी के द्वारा किया गया है? केपीआईटी टेक्नोलॉजी के द्वारा यह जो है वो किया गया है। आगे है कि मीथेन और तरल ऑक्सीजन द्वारा संचालित रॉकेट के साथ उपग्रह लॉन्च करने वाला विश्व की पहली कंपनी कौन बन गई है? तो वो बन गई है लैंड स्पेस। फिर है मंगल ग्रह पर नासा के रोवर मिशन की कमाल संभालने वाली पहली भारतीय कौन बन गई है? तो उनका नाम है doctor Akshata Krishnamurthy. India skill report 2024 के अनुसार किस राज्य में रोजगार योग्य युवाओं की संख्या जो है वो सबसे अधिक है? तो इंडिया स्किल रिपोर्ट 2024 के अनुसार हरियाणा राज्य में रोजगार योग्य युवाओं की संख्या जो है वो सबसे अधिक है। आगे कुछ क्वेश्चन पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी से दिया गया है। कह रहा है भारत के पहले डार्क स्काई पार्क के रूप में किसको मान्यता दी गई है? तो जो महाराष्ट्र का पेंच टाइगर रिजर्व है उसको भारत के पहले डार्क स्काई पार्क के रूप में मान्यता दिया गया है। भारत का पहला जिम्नोस्पर्म गार्डन किस राज्य में स्थापित किया गया है? तो यह किया गया है उत्तराखंड में। भारत की पहली हिमालयन एयर सफारी शुरू करने की किसने घोषणा की है? तो उत्तराखंड ने किया है। भारत और किस संगठन ने मिलकर दुबई में आयोजित किए जाने वाले कॉप 28 सम्मेलन के दौरान ग्रीन राइजिंग पहल शुरू किया है? तो यह भारत और किस संगठन के द्वारा किया गया है? यूनिसेफ के द्वारा किया गया है। भारत में सबसे अधिक रूफटॉप सोलर क्षमता स्थापित करने वाला राज्य कौन बन गया है? तो वो बन गया है राज्य गुजरात।
भारतीय वन्यजीव संस्थान द्वारा गणना के अनुसार भारत में हिम तेंदुआ की संख्या जो है वो कुल कितनी पाई गई है? तो 718 पाया गया है। कॉप 28 शिखर सम्मेलन में गेम चेंजिंग इनोवेटर अवार्ड जो है वो किसको मिला है? तो डॉक्टर अतुल शाह को यह अवार्ड दिया गया है। PETA Indian person of the year 2023 किसे चुना गया है? तो यह चुना गया है दिया मिर्जा को। विश्व की पहली ब्लैक मेलानिस्टिक टाइगर सफारी की योजना जो है वो किस राज्य सरकार के द्वारा बनाई जा रही है? तो यह जो है वो उड़ीसा सरकार के द्वारा सिमलीपाल टाइगर रिजर्व में बनाया जा रहा है। चंद्रमा पर सफलतापूर्वक लैंडिंग करने वाला मून मिशन स्नाइपर जो है वो किस देश का चंद्र मिशन है? तो चंद्रमा पर सफलतापूर्वक लैंडिंग करने वाला मून मिशन स्पाइनर जो है वो जापान का चंद्र मिशन है। अब आगे कुछ क्वेश्चंस जो है वो खेल कूद से दिए गए हैं। पुरुष टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 150 विकेट लेने वाले विश्व के पहले गेंदबाज कौन बन गए हैं? तो वो कौन बन गए हैं विश्व के पहले गेंदबाज? उनका नाम है टिम साउदी। घुड़सवारी खेल के लिए अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित होने वाली पहली महिला कौन बन गई हैं? तो उनका नाम है दिव्यकृति सिंह। भारत के पहले बीच गेम्स 2024 का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो यह किया गया है घोघला समुद्र तट में, जो कि दादर और नगर हवेली और दमनदीप में है। आगे है F I H hockey five S विश्व कप 2024 पुरुष और महिला का पहला संस्करण किस देश में आयोजित किया जाएगा? तो यह किया जाएगा ओमान में। फोर्ब्स के अनुसार वर्ष 2023 में विश्व में सबसे अधिक कमाई करने वाली महिला एथलीट में पहला स्थान किसको मिला? तो महिला एथलीट में ईगा स्वेटेक को दिया गया है पहला स्थान। International tennis hall of fame में शामिल होने वाले पहले एशियाई पुरुष कौन बन गए हैं? तो उनका नाम है लिएंडर पेस और विजय अमृतराज। आईपीएल 2024 के सबसे महंगे खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो उनका नाम है मिचेल स्टार्क। क्रिकेट इतिहास का सबसे छोटा टेस्ट मैच किन दो देशों के बीच खेला गया? तो यह खेला गया है भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच। फर्स्ट क्लास क्रिकेट में सबसे तेज तिहरा शतक लगाने वाले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? तो उनका नाम है Tanmay Agarwal. Australia open tennis tournament 2024 में पुरुष डबल का खिताब किस जोड़ी ने जीता है? तो पुरुष डबल का खिताब जो है वो रोहन बोपन्ना और मैथ्यू एबडेन के द्वारा जीता गया है। ग्रैंड स्लम जीतने वाले विश्व के सबसे उम्रदराज पुरुष खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो उनका नाम है रोहन बोपन्ना, जो कि भारत के हैं। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2024 की मेजबानी कौन करेगा? तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2024 की मेजबानी करेगा तमिलनाडु। भारत की चौरासवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो उनका नाम है वैशाली रमेश बाबू। आगे है कि किस राज्य ने पहले खेलो इंडिया पैरा गेम्स में सर्वाधिक पदक हासिल किया है? तो हरियाणा जो है वो पहले खेलो इंडिया पैरा गेम्स में सर्वाधिक पदक हासिल किया है। टेस्ट क्रिकेट में 500 से अधिक विकेट लेने वाले विश्व के आठवें गेंदबाज कौन बन गए हैं? तो उनका नाम है नाथन लियोन, जो कि कहाँ के हैं? ऑस्ट्रेलिया के हैं।
तो यह था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। वीडियो पसंद आ रहा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। अभी तक आप इस चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। जो आपको मैं अटल सीरीज के बारे में बताया, अटल टेस्ट सीरीज जो 70 बीपीएससी के लिए लॉन्च किया गया है, वो टेस्ट सीरीज जो है उसका प्राइस जो है वो फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ है, लेकिन अभी सिर्फ हंड्रेड स्टूडेंट के लिए उसका प्राइस जो है वो नाइन्टी नाइन रुपीज़ रखा गया है। तो आप उसको जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। उसका पीडीएफ आप लोगों को दिया जाएगा, साथ ही साथ एक्सप्लेनेशन का भी पीडीएफ आप लोगों को दिया जाएगा और एक्सप्लेनेशन का वीडियो सॉल्यूशन भी जो है वो आप लोगों को प्रोवाइड करवाया जाएगा, जो कि आप लोगों के लिए काफ़ी फ्रूटफुल साबित होगा। Thanks for watching.